अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, zaikedar recipe में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे shaadiyo wala chicken korma. आइए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है। गैस पे मैंने डेगचा रख दी हूँ, इसमें डालेंगे तेल। तेल गरम होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटे हुए प्याज और इसका बिरिस्ता बना लेंगे। हमें प्याज को ऐसे नहीं छोड़ना है, चम्मच से हिलाते ही रहना है ताकि प्याज हमारा चारों तरफ से लाल हो जाए। देखिए बिरिस्ता तैयार हो चुका है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। उसी तेल में अब हम डालेंगे दो तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और चार पांच लौंग, एक बड़ा दालचीनी का टुकड़ा और दस से बारह काली मिर्च। दो मिनट तक अब हम इसको भूनेंगे ताकि इसमें से खुशबू अच्छे से आए। दो मिनट भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा किलो चिकन। चिकन को मैंने धोकर ले ली थी। चिकन को हमें पाँच मिनट तक ऐसे ही तेल में भुनना है। चिकन को पाँच मिनट अच्छे से भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और डालेंगे दो चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच garam masala powder. अब हम इन सारी चीज़ को अच्छे से भून लेंगे। मसाले को दस मिनट अच्छे से भुनने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे आधा गिलास पानी और डालेंगे नमक स्वाद के हिसाब से और इन सारी चीज़ को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम इसके ऊपर ढक्कन ढककर इसको दस मिनट के लिए बारीक आंच पर पकाएंगे। कोरमा पकने तक के हम बिरिस्ते को पीस कर ले लेंगे। मिक्सर के जार में बिरिस्ता डालेंगे और इसमें डालेंगे दस बादाम और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको पीस लेंगे। देखिए दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको चेक करेंगे। देखिए चिकन अच्छे से गल चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे एक वाटी दही। दही को हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे और पाँच मिनट और पकाएंगे।
पाँच मिनट पकने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे जो हमने बिरिस्ता और बादाम को पीस दिए थे वो इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर कर पकाएंगे पाँच मिनट के लिए। हमारी ग्रेवी भी गाढ़ी हो जाएगी, बादाम से ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है। पाँच मिनट पकने के बाद देखिए इसमें से तरी भी छूट चुकी है। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई कोतमीर और गैस को बंद कर देंगे। माशाल्लाह चिकन कोरमा बनकर तैयार हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना चिकन कोरमा कैसे बना। अल्लाह हाफिज़।